पिगना हर्ता श्री गडेशा श्री गडेशा श्री गडेशा श्री गडेशा आज नवरात्री का अंतिम दिवस है और जिसमें आज हम कथा सुनाएंगे माता के नवम स्वरूप माता सिद्धी दात्री की अपने नाम के अनुरूप माता सिध्धी दात्री अपने भक्तों को सिध्धियां प्रदान करती है महादेव, ब्रह्मदेव और नारायन को समस्त सिध्धियां प्रदान करने वाली भी माता सिध्धी दात्री ही है आश्चरिय? ये काबर कैसे हुए ब्रह्मादेव था? ये उस समय की बात है महराण, जब ब्रह्मांड में शक्ति के अत्रिक्त और कुछ भी नहीं था तब श्री महाकाली ने महादेव, ब्रह्मादेव और नारायन के साथ साथ उनकी शक्तियां माता पार्वती, माता सरस्रती, एवं माता लक्षमी को प्रकत किया जिसके उपरांत श्री महाकाली ने त्री देवों को स्रिष्टी की संचालन में अपनी भूमी का ग्याद करने है तू, उन्हें ध्यान साथना करने का निर्देश दिया प्रणाम भ्रम्यदेश, नाराय, महादेश, अब आपका अपनी पत्नियों का साथ फाने का समय आ गया ब्रम्यदेश, आप संसार के स्रिजन का दायत में सम्हालेंगे नराय, श्रिष्टी के पालन करने का कार्यभार, आपका महादेश, समय आने पर आप संसार के संघारक होंगे लेवी सिद्यातरी, आपने हमें हमारे कार्यभार तो बता दिया किंतो इन दायतों को हम निभाएंगे कैसे? आपकी पत्नियों के रूप पे, आपकी शक्तियां तो पूर से ही आपके साथ थी किंतो मैं आपको सिद्यां प्रदान कर, आपको आपके दायतों निभाने का सामर्थ प्रदान करती सर प्रथम जो अश्च सिद्यां मैं आपको प्रदान करूँ वो है अनीमा जिससे साधक अपने शरीर को लगुकाई बना सकता है लगीमा शरीर का भार कम करने की सिद्य प्राप्ति जिससे साधक कहीं भी कुछ भी प्राप्त कर सकता है प्राकम जिससे साधक अपनी कलपना सत्यरूप दे सकता है महीम, इच्छा अनुसा विशालकाई होने की सिद्ध, इशितत, समूचिक श्रिष्टी पर सत्ता स्तापित करने की सिद्ध, सर्वकाम विशयता, जिससे साधक, किसी भी कारे को नियंतरण में करके, भली भादी संपन कर सकता है, एवम सर्वक्य तत, जिससे किसी भी प्रकार की ज्ञान प्राप्त किया जा सकता है, आश्ट सिद्धियों के अतरे, माता सिद्धी दात्री ने त्रिदोवों को अन्यत दस सिद्धियां विब्रदान करी, जिन्हें प्राप्त करने से व्यक्ति के भीतर प्रकृति की समस्त गुण समाहित हो जाते हैं माता सिध्धी दात्री ही समस्त सिध्धियों की जन्म दात्री हैं उनकी ही शक्ति से तृदेव अपने समस्त दायत्तों निभाने में सक्षम है इसलिए वो उनकी आरात थे संसार में माता सिद्धी दात्री का प्रादुर भाव इसी सत्य को उजागर करने के लिए हुआ है कि संसार में स्त्री शक्ती ही सर्वोच्च है महादेव की प्रकृती में स्थिर्ता है किन्तु माता की प्रकृती में गति शीर्ता इसलिए हमारे किसी भी कर्म के पीछे जो उर्जा होती है वो हमें माता सिद्धी दात्री से ही प्राप्त होती है और सिद्ध पुरुषों के साथ उनकी सिद्धियों का रहना उनके आचरन पर ही निर्भर करता है और किसी भी परिवार में जीवन दात्री और बल प्रदान करने वाली तुस्त्री ही होती है यदि हम उस बल का उप्यो सत्कर्म एब हम परिवार की भलाई के लिए करें तो परिवार के हर्ष, आनंद और बल सभी में सदैव वृत्धी होती रहती है अब हम अपने शरीर के शीर्ष में स्थित सहस्त्रार चक्र पर ध्यान के इंद्रित कर माता की आर्थी करेंगे आज देवी की पूजा संपन हुई है तो महाराज दिवोदास महादेव के काशी प्रवेश के लिए सहमत होंगे क्योंकि यही कहा था गणेश ने नवरात्री पूजा संपन होने पर महादेव और देवी पार्वती के सैयोंग की मार्ग की बाधा मिट जाएगी आपके दिये कर्तव का निर्वाहन तो मैं तभी कर सकूंगा जब महादेव काशी का पूर्ण रूप से परित्याक करने की किर्पा करेंगे मैं तुम्हें वरदान देता हूं कि तुम काशी में स्थित होकर संसार के राज काज का का कार्याबहार संभालोगी महादेव काशी में एक ही राजा हो सकता है यदि मुझे यहां राज्य करना है तो आपको यहां से प्रस्थान करना होगा मुझे काशी छोड़कर जाना होगा कि तुम काशी में स्थित होगा जनसार के राज सब्सक्राइब अगरेव काशी में एक ही राजा हो सब्सक्राइब यदि मुझे यहां राज्य करना है तो आपको यहां से प्रस्थान करना नए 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 नई, नई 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 पुद्ददभान सहस्त्रकान्टिम्रोनक्षान माता प्रक्तालिप्त पयोधराम जब पटिं विध्याम भीतिं वरं हस्ताव जर्धतिं त्रिनित्र विल्सत्वत्रारविंद श्रियं देविं बध्यमान शुम्रत्न मुकटाम बंदे समंदिस्मिताम पुमा, मेरा काशी त्यागने का समय आ गया है किन्तो आपको तो यहीं रहना होगा क्योंकि आपको अपने निवासवर दृष्टी भी दो रखनी है किन्तो स्वामी किन्तो स्वामी स्वामी रुक चाहिए माता मैंने आपको महादेव से दूर रहने पर विवश किया और फिर भी आप मुझे अपने सभी स्वरूपों में दिव्य दर्शन प्रदान कर मुझे अपना आशिश प्रदान किया मैं आपका दोशी हूं माता यह यह मैंने क्या किया माता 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 माहराज प्रतम पूज गणेश जी कुमार कार्थिके हम धन्य हो गए हम धन्य हो गए हम महाराज दीवुदास महारानी सर्ला मेरे पुत्य गणेश और कार्थिके आपको मेरी संपूर्ण कथा सुनाई और पून मिधि विधान से मेरी पूजा संपन कर आपके समस्चक्र और कुंडीनी शक्ती भी जागरित हो गए जिसके कारण माया की वो महीम परत जो आपकी द्रिष्टी और बुद्धी को बांधित कर रही थी अब वो भी हट गई और मेरी कृपस आप दोनों को अब दिव्य द्रिष्टी प्राप्त हो चुकी और अब आप ये समझने भी सक्षम कि दस महादेवियां भी मैं और नौ देवी भी मैं ही प्रथमम्शेलपुत्रीच द्वितियम्ब्रम्हचारणी द्वितियम्चंद्रगंटेती कूश्मांडेती चतुर्धकम् पंचमम्सकंदमातेती शष्ठमकात्यायनीतिच सप्तममकालरात्पीति महागोरितिचाष्टमम्च नवमम्सिधिदात्रीच नवदुर्गाः प्रथियम्धाः जग जननी जय जय आप दोनों मेरे पून दिव्यदर्शन और मेरे प्रतेक स्वरूप में मेरा आशीश ही प्राप्थ हुआ है। प्रभू आपने हमसे पून विदिविदान से नवरात्री फूजन कराके हमें कृतार्थ कर दिया प्रभू कृतार्थ कर दिया। महाराज हम तो मात्र अपना कर्तव दिनिभा रहे थे। अब नवरात्री पूजन संपन्न हो चुका है। मैं बहुत बड़ी भूल कर बैठाओं प्रभू बहुत बड़ी भूल। आज मुझे आभास हुआ कि महादेव को काशी से प्रस्थान करने पर विवश्कर मैंने कितनी बड़ी भूल की है। भूल तो सुधारी भी जा सकती है महराज। किन्तु कैसे गड़ेश जी जब तक मैं यहाँ काशी में हूँ महादेव यहाँ वापस नहीं आ सकते। और काशी गर राजा होने के कारण मैं काशी से कहीं नहीं जा सकता। मात्र दस दिवस की अवधी की पश्चात काल आपकी आत्मा को आपकी देह से विलक कर अपने साथ ले जाएगा। प्रभू आपने कहा था कि दस दिवस में महाराज की मृत्यू होगी। क्यों कि तो क्या वास्तों में उनकी म्रित्यूगा समय निकट आ गया है। कि आए हुआ हाँ हुआ है आ हुआ हुआ है हुआ हुआ है हुआ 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 है नाराएल प्रभू मेरे आरद्य। प्रथम पूजय गणेश के मुख से निकले वचन मिथ्या कैसे हो सकते हैं राजा दिवदास ये सकते हैं कि आप जैसे धर्मात्मा को मिथ्य उस्पर्ष भी नहीं कर सकती किन्तु ये भी सकते हैं कि महादेव के काशी लोटने हे तू अब आपको मोक्ष की प्राप्ति होगी और उसके लिए आपको अपने प्राण से वंचित होने अत्व अद्देह को भी त्यागने की आवशक्ता नहीं है आपने देवी का पूजन किया है महाराज दिवदास और काशी तो मेरे महादेव का स्थान है इसलिए काशी मुझे भी प्रिय है इसलिए मैं काशी में एक सरोवर की रचना करना गए जहां पे आप एक शिर्लिंग की स्थापना करेंगे जिससे आप महादेव को उनकी काशी से बाहर और उनकी शक्ती से दूर करने के पाप से दोश मुक्त होंगे उसके पस्चात में आपको और महारानी सरला को से शरीर रेकुंट लेके जाओंगा अनुन नमों बग्वड़ेवा सुथेवाय नमा आज से ये सरोवर दीवोदेश्वर लिंग के नाम से विख्यात होगा मामा जी आपने काशी में अपना सरोवर स्थापित कर काशी को संपूर्णता प्रदान की है क्योंकि अब ऐसा कोई भी देवता शेश नहीं है जिनका काशी में स्थान ना हो जैसे की पिताश्री का विश्वनात मंदिर, माता का मंदिर, ब्रह्म देव का दशा अश्व मेद घाट, सूर्य देव की द्वादश कुंड और योगनी माताओं के चौसट योगनी घाट महराज दी वुदास, अब आपका काशी से प्रस्थान करने का समय आ गया है प्रभू, मैंने महादेव को काशी से दूर भेज कर बहुत बड़ी भूल की है माता और महादेव को दीर गवदी के लिए एक दूसरे से विलग रखा मैं इसका पश्यताप सदैव करता रहूँगा हमें शमा कर दीजिए माता, शमा कर दीजिए महादेव, मुझे वचन देने के कारण आप काशी छोड़ने और माता से विलग होने के लिए विवश हो गए थे मुझे शमा कर दीजिए, मुझे शमा कर दीजिए महादे, मुझे शमा कर दीजिए प्रभू, काशी लोट आईए, काशी लोट आईए माता आपकी प्रदेख्चा कर रहे हैं प्रभू समय रहते अपनी भूल स्वीकार करने वाला व्यक्ति ही महान कहलाता है क्लिक थिव शोलिक्स और एंजोई वाचिंग विडियो विडियो चुछ रहते हैं